आज हम जो सूट कवर करने वाले हैं दाट इस अबाउट फोर्स जब फोर्स की बात करते हैं तो फोर्स जेनरली रेफर्स टू नेचर का लॉग जिस पर हमारा क्या किसी का भी कोई जोर नहीं चलता तो उसको रेफर करता है आपको जादा तर ब्ल्यू कलर का रेफरेंस मिलेगा सीनिक ब्यूटीज है जादा तर ब्ल्यू कलर या मिक्स कलर तो यह नेचर के फोर्स को कही ना कहीं दर्शाने वाली एक सिनारियो सामने आएगा के नेचर के अनकंट्रोल्ड फोर्स है उपको दर्शार है इसका जो पहला कार्ड है नाम है अगर यह कार्ड अपराइट होता है तो अकाशिक फील्डग की तरह औरा energy flow करती है इसमें particles change होते हैं और interact करते हैं atoms के साथ, earth के atmosphere के साथ तो धर्ती से थनी दूर भी सारी information, power, energy, experiences इस relam में गूनती है और यह हर particles इस relam का आपका हो सकता है यह कार्ट जब कभी भी किसी क्वेरेंट के लिए आता है और स्पेशली अप्राइट पुजिशन में आता है तो आप क्वेरेंट को बोल सकते हो कि वो अलग सी ओपर्चुनिटीज या अमेजिंग सिच्वेशन स्पेश करने वाले हैं अपने स्पीड को बढ़ा सकते हैं काम करने की और आकाशिक रिकॉर्ट के डोर्स खुलने वाले हैं उनके लिए उनकी जो लाइफ पोर्स एनरजी है इस समय यूनिवर्स के साथ सिंक में है और इतनी अच्छे से सिंक्रोनाइ कि उसका बेनिफिट उन्हें मिलेगा अपनी इंटेंशन के साथ अगर वो मेडिटेट करें अपने गोल्स को विज्विलाइज करें तो यूनिवर्स उनके साथ मिलकर उनकी मदद करने के लिए तयार है अगर यही कार्ट रिवर्स में आता है तो अकाशिक फील रिवर्स का मतलब है कि कहीं ना कहीं गुसा है या ऐसी एनरजी है आपके इर्द गिल्द जो आपको कनेक्ट नहीं होने दे रहें तो एनरजी किस तरीके की लोवर एनरजी नेगेटिव एनरजी वो गुसे के फॉर्म में हो सकती है किसी तरीके के गिल्द के फॉर्म में हो सकती है किसी consciousness तभी available होती है जब आप eternally rise कर लेते हैं अपनी vibrations raise कर लेते हैं अब यह क्या बता रहा है कि जो field है उसमें हर चीज का solution है हर उस problem का भी solution है जो आपको इस समय परिशान कर रही है तो इसके लिए आकाशिक records से connect करना आकाशिक energy से connect करना एक अच्छा idea है उसके लिए थोड़ी सी vibrations raise करने की जरूरत है जिसके लिए आपको meditate करना होगा